झारखंड में क्या है कि 2019 में 2019 में सरकार बनी और जेएमएम का मैनिफेस्टो में था क्या हम पाँच लाख रोज़गार देंगे। फिर क्या हुआ, रोज़गार तो मिली नहीं, प्रदर्शन करने पर, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने पर लाठियाँ ज़रूर मिली है। पहली बार हुआ होगा जब इंटरनेट बंद करके परीक्षा लिया गया। ये कौन सा नियम है?
झारखंड में।
हाँ, झारखंड में।
अगर ग्रामीण इलाका में आप चले जाइएगा सर तो देखिएगा रोड नाली ये सब बहुत ख़राब है। आप नदी की ओर जाइएगा पुल नहीं टूटा पुल टूटा हुआ है।
जब से यहाँ पर पहुँचे हैं जेएमएम सरकार, वो कुछ भी काम नहीं करते हैं।
तो Paper leak हमेशा यहाँ पे होते आता है और वो कब होता है एग्ज़ाम अगर हो रहा है उससे पहले नाम नहीं लेना चाहूँगा कॉलेज का लेकिन मैंने बहुत बार ये देखा है कि एग्ज़ाम अभी तुरंत ही ग्यारह बजे फॉर एग्ज़ाम्पल और साढ़े दस बजे या फिर दस बजे Paper leak हो गया।
लगभग झारखंड बने 24 साल हो गए।
हम्म
24 सालों में क्या हमारी यहाँ की सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छी हुई है?
हम्म।
और जो अभी आप योजनाओं की बात कर रहे थे कि ये सारी योजनाएँ इलेक्शन से पहले ही शुरू होती है और जैसे ही इलेक्शन खत्म हो जाते हैं फिर विलुप्त कैसे हो जाती है?
अभी जो रेप केसेस हो रहे हैं रिसेंटली तो अगर आप उनके जो भी मुजरिम हैं, जो भी ये सब काम कर रहे हैं, अगर आप उनको ठोस कुछ कदम नहीं उठाते हैं सरकार उनके लिए तो फिर ये बढ़ते जा रहे हैं।
हेमंत सोरेन की वाइफ ने, कल्पना सोरेन ने कहा था कि जब उनके husband was behind the bars तो उन्होंने कहा था कि उसका सवा उस, उस सवाल का जवाब कौन देगा जो वो बाहर अंदर थे। तो हम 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 जो चीज़ों को लेके परेशानियाँ झेल रहे हैं तो उस चीज़ का सवाल का जवाब कौन देगा?
पूरे झारखंड को घूमने के बाद जो organiser टीम है वो Ranchi University में पहुंच चुकी है और Ranchi University में यहाँ पे हमारे साथ हैं कुछ बच्चे और हम लोग आज बात करेंगे उनसे कि जो राजनीतिक मुद्दे हैं वो क्या हैं और यहाँ जो Ranchi University के जो बच्चे हैं जो कि लोकल हैं या कुछ बाहरी भी हैं तो उनके लिए चुनाव में यहाँ पे क्या मुद्दा होने वाला है, किस बेसिस पे वो लोग वोट करेंगे। कुछ फर्स्ट टाइम वोटर भी हैं, कुछ पहले से वोट भी कर रहे हैं, तो उनके लिए क्या मुद्दा होने वाला है इस चुनाव में। कौन सी सरकार है जो एग्जिस्टिंग सरकार है वो अच्छा काम कर रही है या वो सरकार यहाँ पे बदलना चाहते हैं। तो आइए हम लोग उनसे बात करेंगे, जानेंगे कि युवाओं के मुद्दे इस चुनाव में क्या हैं। अ, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम कुमार प्रियांशु है। सभी को जय श्री राम। मैं बिहार से हूँ।
अच्छा।
बेसिकली जो झारखंड में आप सब यहाँ पर जो मेरे दोस्त लोग बैठे हुए हैं, आसपास में सब लोग बैठे हुए हैं, सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर क्या क्या दिक्कत है क्या क्या दिक्कतें नहीं हैं।
हम्म।
और मैं वो सब पे तो बात नहीं करूँगा, बट मैं आता हूँ मेन मुद्दे पे, जो है यहाँ का सरकार, जो कुछ भी काम नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
हम चाहते हैं कि bjp सरकार यहाँ पहुँचे, जो बहुत अच्छे से काम करते थे, बट अब तो वो नहीं है। जब से यहाँ पर पहुँचे हैं जेएमएम सरकार, वो कुछ भी काम नहीं करते हैं। कहीं कोई मतलब फंक्शन ठीक से काम नहीं होता है।
मतलब किस तरीके का काम आप कह रहे हैं, मतलब किस तरीके के काम होने चाहिए?
आप अगर यहाँ का काम है तो अगर आप देखेंगे क्या जो बोलते हैं रोड में जो बहुत है पोथहोल्स है वो ठीक नहीं है, वो बहुत ख़राब है। फिर उसके बाद ये रोड्स में स्ट्रीट लाइट्स भी है, वो भी चलता नहीं है। अब मतलब बहुत रोड्स है जहाँ पे मतलब वो अनइवन है, वो ठीक से काम भी नहीं करते हैं। ट्रैफिक लाइट्स भी सही नहीं है। यहाँ का जो फंक्शन है स्कूल का वो भी सही नहीं है। अगर आप देखा जाए तो मतलब कुछ भी फंक्शन सही नहीं है इन चार पाँच चार साल में।
तो मेरा यही मानना है कि bjp सरकार को यहाँ पर आना चाहिए और सब लोग वोट करें bjp सरकार को ही, जेएमएम को सपोर्ट करना ना करे।
यहाँ रा, रांची रांची से कौन है?
धन्यवाद।
आप हैं। झारखंड से आप?
झारखंड जी।
झारखंड से। आ, क्या नाम हुआ?
मेरा नाम परीक्षित पाठक है, मैं रांची का ही रहने वाला हूँ। मेरा ये टॉपिक है बोलने का कि जो भी सरकार आती है, उनका पहली बात तो विज़न नहीं है कि क्या करना है। झारखंड से 47.3 परसेंट का खनिज पदार्थ हर पूरा इंडिया में जाता है, तो झारखंड इतना पीछे क्यों है <clears throat> डेवलपमेंट में, किसी भी कोई भी क्राइटेरिया में। दूसरी बात, जो झारखंड ये झारखंड सबसे पीछे है टूरिस्ट टूरिज़्म में भी, जो झारखंड से छोटे छोटे स्टेट से राज्य हैं, वहाँ पर टूरिज़्म भी है, सब कुछ है, मगर झारखंड में नहीं, कुछ कुछ नहीं है, जबकि झारखंड में नेचुरल ब्यूटीज़ भी हैं।
हम्म।
जो ये सरकार ने या जेएम की सरकार ने कहा था कि या रांची में हम एक मिनी कश्मीर बनाएँगे, उनका टॉपिक वो उठा था, मगर वो नहीं हुआ। और तीसरी बात ये कि ये झारखंड की जेएम की सरकार जो आई है, वो तो पहली बात कुछ काम कर नहीं रही हैं। और दूसरी बात ये है कि हर इलेक्शन से पहले ही क्यों नए नए मुद्दे निकलते नई नई योजनाएँ निकलती हैं? उससे पहले क्यों नहीं होता है? चार साल, तीन साल, चार साल में क्यों नहीं होता? लास्ट के एक साल में ही सब काम क्यों होता है? उससे पहले जितनी भी योजनाएँ हैं, कहाँ रहती हैं? मेरा यही सरकार यही क्वेश्चन है आपसे, सरकार से।
तो आप देखिए कि युवाओं के लिए जो इलीगल माइनिंग है यहाँ पे चुनावी मुद्दा तो है ही, लेकिन युवाओं के लिए भी ये मुद्दा है कि ये खनिज बेस्ड स्टेट है और उसी के आधार पे ये राज्य अलग हुआ था एक तरीके से हम कह सकते हैं। और यहाँ पे इतने सारे रिसोर्सेज हैं, लेकिन उसका लाभ जो है राज्य को नहीं मिल रहा है और इलीगल माइनिंग एक बहुत बड़ा मुद्दा है। जो दूसरा एक मुद्दा इनके लिए था कि यहाँ पे टूरिज्म, जैसे टूरिज्म की बात करें तो रांची में ठीक ठाक टूरिज्म है, लेकिन जो यहाँ पे बाहर से लोग घूमने के लिए नहीं आते हैं, जैसे अन्य राज्यों में जाते हैं, जैसे आप कह सकते हैं हिमाचल जाते हैं, कश्मीर जाते हैं, उस तरीके से इनका कहना है कि यहाँ भी लोग आए, यहाँ का टूरिज्म भी डेवलप होना चाहिए। दूसरी चीज कि चुनाव से पहले ही क्यों कि हम आ, आपका कहने का मतलब है कि ये जो कहते हैं रोजगार देंगे, बच्चों को पैसा देंगे, तो ये जो हम, हम आपसे जाने जो ये जो फ्री बीज की जो पॉलिटिक्स है आ, कि जो चुनाव से पहले कि हम ये फ्री कर देंगे, हम बच्चों को हजार रुपया देंगे, पच्चीस सौ देंगे, लैपटॉप देंगे, स्कूटी देंगे, वट एवर इट इज, तो क्या लगता है कि आ, क्या नाम हुआ आपका?
आफरीन आफरीन मुश्ताक।
आफरीन, ये जो फ्री बीज पॉलिटिक्स है इसको कैसे देखते हैं आप लोग?
अ, मेरे को लगता है कि जितने भी गवर्नमेंट्स गवर्नमेंट है वो बस इलेक्शन आने से पहले ही सारे चीज़ को अ, मतलब करते हैं।
हम्म
अगर कुछ भी योजनाएँ ये लोग को लाना होता है ये लोग इलेक्शन से पहले ही करते हैं। और ये चीज़ को हम लोग हर साल पूरे साल क्यों नहीं फॉलो करते हैं?
हम्म
ये लोग को ऐसा होना चाहिए ना कि लाइक जो भी योजनाएँ अभी कर रहे हैं वो हर साल किया जाए ताकि हमारा जो भी झारखंड है वो और अच्छे से डेवलप हो सके।
हम्म
तो मतलब यही है कि जितने भी योजनाएँ हम लोग है उसको हर साल किया जाए। एंड जैसे उन्होंने कहा कि यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट स्पॉट है जो कि घूमा जा सकते हैं। जैसे यहाँ काफ़ी सारे वाटर वाटर पार्क्स और फॉल्स वगैरह है।
वाटरफॉल्स है।
तो वो सारे को भी टूरिस्ट प्लेसेस बनाया जा सकता है। जैसे कि दिल्ली वगैरह में भी छोटे छोटे जगह में टूरिस्ट स्पॉट्स है। जैसे वहाँ पे सब लोग घूमने जाते हैं, यहाँ पे भी सबको बना के यहाँ पे भी लोग घूमने आ सकते हैं और यहाँ पे अच्छा ग्रोथ हो सकता है, एक अच्छा अपडेट हो सकता है।
मतलब टू, टूरिज़्म का बहुत स्कोप है इस राज्य में।
जी।
अगर हम लोग देखिए, हम लोग जब भी युवा की बात करते हैं तो सबसे पहला जो मुद्दा आता है वो रोज़गार का मुद्दा आता है।
हम्म।
जॉब कितना बड़ा मुद्दा है यहाँ पे इस इलेक्शन में?
जी। जी, हम इस ये जो टॉपिक है जॉब का तो इसमें हम कहना चाहेंगे कि जो यहाँ पे जितनी फैसिलिटीज़ मिलती है, जो फ्री में पैसे दिए जाते हैं ना, जैसे कि मैया योजना और ये सब, तो मैं कहना चाहूँगी कि पैसे ना देकर अगर एक एक परिवार में एक पर्सन को अगर जॉब मिले तो ये काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि पैसे तो एक लिमिट में आप दे रहे हैं ना, लेकिन अगर आप एक परिवार में एक जॉब दे देंगे तो वो काफ़ी अच्छा होगा। और और इस और इस बात पे मैं ये कहना चाहूँगी कि झारखंड सरकार का ये पहला मुद्दा था कि जन, जंगल और ज़मीन का संरक्षण वाली बात, तो ये जो संरक्षण का तो पता नहीं, लेकिन माइनिंग के कारण काफ़ी नुकसान हुआ है झारखंड को।
आपने बात की जंग जल जंगल ज़मीन की और कहीं कह सकते हैं कि जो भाजपा का जो नारा है एक तरीके से उसने बेटी माटी और रोटी का नारा दिया है, मोर और लेस उसने जो झारखंड अस्मिता है उसी की बात की है। हम लोग झारखंड अस्मिता की बात करते हैं तो ट्राइबल पॉपुलेशन यहाँ बहुत ज़्यादा है।
जी।
तो जब हम लोग चुनावी अभी माहौल में जो एक मुद्दा निकल कर के आया वो ये कि ट्राइबल पॉपुलेशन कम होते जा रही है, जो बांग्लादेशियों का जो मुद्दा है, जो बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेशन है वो संथाल परगना रीजन में काफी व्यापक रूप से बढ़ी है।
जी। फैल रहा है।
तो इस मुद्दे को क्या देखें? वहीं दूसरी तरफ़ जेएमएम जो है वो कहता है कि ये बेसलेस है, भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है, इसीलिए वो बांग्लादेशी का मुद्दा उठा रही है।
जी।
क्या लगता है आपको?
इसमें ये मुद्दे वाली बात है, लेकिन इसमें वो उनका कहना मतलब झारखंड इसमें जो bjp का कहना बिल्कुल सही है और जो झारखंड सरकार है ये जानते हुए भी कि वहाँ पर बांग्लादेशी घुसपैठी आ चुके हैं, तो वहाँ पे वहाँ उस जगह का मायना क्यों नहीं किया जा रहा है और वहाँ पे क्यों नहीं देखा जा रहा है?
हम्म। हम्म। हम्म।
एटलीस्ट आप किसी का आधार कार्ड, वोटर कार्ड, ये सब तो आपकी पहचान है ना, तो ये तो उन्हीं के पास है जो यहाँ के लोग हैं, यहाँ के निवासी हैं।
हम्म।
तो इन उनसे ये चीज़ लेकर के पता क्यों नहीं किया जा रहा कि कौन घुसपैठी है, कौन आ रहे हैं और कौन वो जो, जो ट्राइबल ग्रुप पे कब्जा कर रहे हैं और क्यों ऐसा कर रहे हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि ये सिर्फ उस उन पे कब्जा नहीं करे, लव जिहाद और भी बहुत सारे कार्य जो चीज़ें हैं उनके कारण वो उस उस ज़मीन पर भी कब्जा कर रहे हैं और काफ़ी नुकसान हो रहा है इससे झारखंड।
आपको लगता है कि लव जिहाद जैसी चीज़ होती है?
जी, बिल्कुल होती है।
अच्छा, आपके नज़र में लव जिहाद की क्या परिभाषा है?
लव जिहाद की परिभाषा ये है कि ट्राइबल जो लड़कियाँ हैं वो उतनी वहाँ पे शिक्षा का उतना महत्व मतलब महत्व है लेकिन वहाँ शिक्षा उतनी पहुँच नहीं पाती है।
हम्म। पहुँच नहीं पाते।
तो वो लोग उतनी स्मार्ट नहीं स्मार्ट कहा कहना उनको ये नहीं होगा, ठीक नहीं होगा क्योंकि वो बेचारी बहुत भोली-भाली सी लड़कियाँ होती है और वहाँ पे ये जो लोग हैं, जो घुसपैठी है, वहाँ जा कर के वो इमोशनली ब्लैकमेल करना या फिर उनको ब्लैकमेल बहुत सारे रीज़न्स होते हैं ब्लैकमेल करने के, वो रीज़न से भी और भी लव जिहाद में अपने कॉन्टैक्ट में ला करके सभी सभी एक लड़की से नहीं का, काफ़ी सारी लड़कियों से चीट करना, ये सब करके वो लोग हमारे ज़मीन को, झारखंड की ज़मीन को और भी फाइनेंशियली रूप से झारखंड को भी बहुत नुकसान पहुँचा रहे
हम्म हम्म। गोली वाली होती। हम्म। चीट करना। एक जो आपने लव जिहाद की बात की तो एक चुनावी मुद्दे में एक चीज़ ये भी निकल के आ रही है कि जो ट्राइबल्स से मुस्लिम कम्युनिटी के लोग जो बाहर के हैं वो लोग शादी करते हैं क्योंकि यहाँ पे लैंड को लेकर के नियम है कि आप उसको बाय नहीं कर सकते, आप उसको जो बाहर के लोग हैं ओन नहीं कर सकते।
जी। जी। हाँ, ओनली फॉर ट्राइबल। जी।
तो उन वो जो है उससे जानबूझ के शादी करते हैं और उसके बाद वो चुनाव लड़ते हैं।
जी।
कितना सही लगता है ये आरोप?
जी, सही तो है ये आरोप क्योंकि अ, अगर आप वो ट्राइबल्स की ज़मीन जो ज़मीन है वो बस ट्राइबल्स को ही मिलती है और शादी कर वो उन सब सारे ज़मीनों पर कब्ज़ा करके अपना यहाँ पे झंडा गाड़ना चाहते हैं, आप ये भी कह सकते हैं और यहाँ की काफ़ी सारी चीज़ें अब हड़प लेना चाहते
हम्म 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 हम्म। ओके। देखिए कि तो एक तरफ जहाँ समाज का एक नेता है, मतलब कई सारी राजनीतिक पार्टी है जो कहती है कि लव जिहाद जैसा कोई मुद्दा नहीं है, या मीडिया का भी एक वर्ग है जो इस तरीके की चीज़ों को दरकिनार करता है, कहता है कि ये भाजपा का संघ का प्रोपेगेंडा है। वहीं दूसरी तरफ हमारे पास मास कम्युनिकेशन के बच्चे हैं जो इस चीज़ को सही मानते हैं और कहते हैं कि झारखंड में इस तरीके की चीज़ें हो रही है। हम लोग जब भी चुनावी माहौल कह लीजिए या किसी भी राज्य की शिक्षा व्यवस्था की बात करते हैं, तो वर्तमान में देखा गया पिछले पिछले कई वर्षों में और किसी की भी सरकार हो और कि, अ, किसी भी राज्य में सरकार हो तो Paper leak एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है। Paper leak का मुद्दा बच्चों के बीच में ये कितना बड़ा मुद्दा है, हम लोग बात करेंगे। क्या नाम हुआ आपका? आयुष। आप यहीं झारखंड से हैं?
जी।
कौन से कौन सी कक्षा में, मतलब क्या आप कौन सी कोर्स करते हैं?
मैं यूजी सेमेस्टर वन में हूँ।
अच्छा, तो अ, Paper leak जो है आप देखते होंगे कि Paper leak को लेकर के चुनावी मुद्दा भी है और धन धरना भी होता रहता है, तरह-तरह के प्रदर्शन भी होते रहते हैं।
मैं इसी
Paper leak युवाओं के बीच में कितना बड़ा मुद्दा है? क्या ये चुनावी मुद्दा है या सिर्फ ये सिर्फ बच्चों के लिए है, उन नेताओं को इससे कोई मतलब नहीं, क्या लगता है आपको?
सबसे पहले मेरा आप सभी को जोहार। Paper leak के बारे में मैं कुछ मैं ये बोलना चाहूँगा कि सरकार चाहे किसी की भी क्यों ना हो, bjp की क्यों ना हो, चाहे कांग्रेस या फिर चाहे जेएमएम की क्यों ना हो, हमें ये फ़र्क नहीं पड़ता कि सरकार किसी की भी हो, हमें बस ये फ़र्क पड़ना चाहिए कि वो सरकार हमारे लिए क्या कर रही है।
अगर बात हो गया अगर Paper leak का अगर मैं बात करूँ, तो Paper leak हमेशा यहाँ पे होते आता है और वो कब होता है जब एग्ज़ाम से पहले अगर एग्ज़ाम अगर हो रहा है उससे पहले मैं अपने को मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा कॉलेज का लेकिन मैंने बहुत बार ये देखा है कि एग्ज़ाम अभी तुरंत ही ग्यारह बजे फॉर एग्ज़ाम्पल और साढ़े दस बजे या फिर दस बजे Paper leak हो गया है। जो लोग नहीं पढ़ रहे उनके लिए तो मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, लेकिन जो लोग बहुत मेहनत करके पढ़ रहे हैं या कोई भी कॉम्पिटिशन का तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ ये बहुत ज़्यादा गलत हो जाता है। और हम लोग हम लोगों को ये सुनने को मिलता है कि एग्ज़ाम से पहले इंटरनेट सेवाएँ हर जगह बंद कर दी जाती है। इंटरनेट सेवाएँ बंद कर दी जाती है, Paper leak ना हो, लेकिन जो बच्चे बाहर से अगर कोई अगर दूसरे राज्य से अगर आ रहे हैं तो उनके लिए तो बहुत सारी असुविधाएँ हो जाएगी। वो कहीं भी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन नहीं कर पाएँगे या इधर-उधर से कुछ भी नेट का वो लोग कुछ नहीं कर पाएँगे, नेट का यूज़ नहीं कर पाएँगे। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि सरकारें किसी की भी आए, सरकारें आएँगी जाएँगी, बट जो भी सरकार आए वो
Paper leak है रुकना चाहिए, सरकारें आएँगी जाएँगी लेकिन Paper leak रुकना चाहिए।
हाँ बस Paper leak रुकना चाहिए। और मैं युवा हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ, तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि सरकार कोई भी आए, बस वो हमारे लिए कुछ काम करे, हमें बस।
आ, आप लोकल वोटर हैं और यहाँ पे पिछले पाँच साल में से जेएमएम की सरकार है, उससे पहले भाजपा की रघुवर दास जी की सरकार थी। अगर हम दोनों दोनों पार्टी की तुलना करें कि किसने बेहतर काम किया, आपके नज़र में कौन लगता है किसने बेहतर काम किया?
देखिए, काम तो दोनों सरकारें ने की है, लेकिन अगर मैं अपना पर्सनल बोलूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि जेएमएम में बहुत अच्छा-अच्छा काम हुआ है।
एक आध काम आप बताइए जेएमएम के बारे में जो उन्होंने किया है अच्छा।
जैसे कि उन्होंने हाईवे का निर्माण किया है या सॉरी फ्लाईओवर का निर्माण उन्होंने किया है।
ठीक है। फ्लाईओवर।
और भी bjp सरकार से मुझे जेएमएम सरकार इसलिए पसंद है क्योंकि वो ऐसा बात नहीं कि वो काम नहीं करती थी, वो काम करती थी, बट जो हेमंत सरकार है वो काम को अच्छे से कर रही है। अब अगर कोई किसी का अगर पार्टी का अगर किसी संबंध है तो मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, मैं बस अपना पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ।
नहीं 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 सही है। अ, मैं बस ये जानना चाह रहा था कि अगर हम लोग जैसे भाई ने कहा अभी कि जो फ्री बीज का जो बात करी कि सारी चर्चाएँ चुनाव से ठीक पहले ही क्यों होती है?
जी।
जैसे मैया योजना की अगर हम लोग बात करें तो चुनाव से ठीक पहले उसको शुरुआत किया गया और लोगों को उसका लाभ भी मिल रहा है।
हम्म।
मान लीजिए कुछ लोगों को तीन चार इंस्टॉलमेंट भी गए, तो आप उनकी बात को कैसे देखते हैं? एक तरीके से वो आरोप लगा रहे हैं, वो पार्टी किसी भी की भी हो, कि चुनाव से पहले ही जनता की, युवा की, औरतों की, महिलाओं की याद पार्टी को क्यों आती है? मैया योजना चुनाव से ठीक पहले शुरू होना, इस मूवमेंट को, सरकार के मूवमेंट को आप कैसे देखते हैं?
ये कुछ भी नहीं है, ये जितने भी लोग हैं उनको लुभाने के लिए सब किया जाता है।
तो आप आप भी ऐसा मानते हैं कि चुनाव से ठीक पहले शुरू की गई योजना सिर्फ़ लुभाने के लिए की जाती है?
जी, बेशक।
तो देख आप आप देखें कि आ, आ, आप देखें कि यहाँ पे जो फ्री बीज को लेकर के एक तरीके से जो या फिर योजनाएँ जो चुनाव से ठीक पहले जो योजनाएँ शुरू होती है उसको लेके कमोबेश जो युवाओं में एक चीज़ है कि वो सिर्फ़ लुभाने के लिए किया जाता है, उसका कोई बड़ा उद्देश्य नहीं होता, उसको चुनाव के बाद बंद भी कर देते हैं लोग। कई दफ़ा आप देखे हैं इसको। हमारे साथ और भी युवा हैं, अ, उनसे हम जानेंगे कि उनके लिए और क्या-क्या मुद्दे हैं। अ, क्या नाम हुआ आपका?
सर मेरा नाम हुआ राजेश, राजेश कुमार।
राजेश, क्या करते हैं आप?
अ, सर मैं अ, यहाँ सेमेस्टर वन का स्टूडेंट हूँ और हेल्थ से रिलेटेड मेरे सारे काम होते हैं।
अच्छा। किससे रिलेटेड?
हेल्थ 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 स्वास्थ्य।
हेल्थ, स्वास्थ्य से।
लगभग अ, अ, मैं इस मुद्दे को पहले भी बोला हूँ और हर जगह बोलता हूँ।
हम्म,
लगभग झारखंड बने 24 साल हो गए।
हम्म,
24 सालों में क्या हमारी यहाँ की सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छी हुई है?
हम्म,
और जो अभी आप योजनाओं की बात कर कर रहे थे कि ये सारी योजनाएँ इलेक्शन से पहले ही क्यों शुरू शुरू होती है और जैसे ही इलेक्शन खत्म हो जाते हैं फिर ही फिर विलुप्त कैसे हो जाती है?
हम्म,
और जैसे ही इलेक्शन आते हैं तो हर वो चीज़ों में प्रकाश डाला जाता है, जैसे स्वास्थ्य सेवा हुई या स्वस्थ भारत मिशन हुआ और ये अचानक से स्टार्ट होकर कहाँ चला जाता है?
हम्म,
और फिर फिर जो अ, अ, सत विपक्षी पार्टी है जो सत्ता में है, वो लोग फिर अपने इलेक्शन को ज़ोर देते हैं कि लोग हमें वोट दें, आखिर क्यों दे?
हम्म, हम्म, हम्म,
क्यों दे? पाँच साल जो आपका कार्य कार्यकाल का जो भी पाँच साल जो भी समय रहता है, उस कार्यकाल में आप कोई ऐसा काम ही नहीं करते जो युवा आपकी तरफ़ जाए या अ, लोग आपकी तरफ़ जाए और आपको वोट दे, आपको सहमति दे, आपको लेकर आए।
हम्म, आपको वोट कर, वोट कर। हम्म,
हाँ, तो ये सारी बहुत सारी मुद्दा है। जैसे अभी अगर आप एक अभियान चला था स्वास्थ्य से रिलेटेड कि स्वस्थ भारत मिशन के इस पे जो निकाय चुनाव होते हैं, जितने भी हमारे पार्षद हैं, उनका काम क्या है आखिरकार?
हम्म, हम्म, हम्म,
अपने क्षेत्र में जाना, क्षेत्र का भ्रमण करना, उसके बाद वहाँ की साफ-सफाई, रख-रखाव को देखना।
हम्म, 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 हम्म,
मैंने तो ऐसे भी सर्व सर्वे देखे हैं जिसमें कि 5 साल तक जो भी आपके निकाय चुनाव से जो पार्षद आते हैं बनकर, वो अपने क्षेत्र में घूमते नहीं, उनको क्षेत्र का कोई गली पता ही नहीं होता।
अच्छा।
लेकिन जैसे ही उनका भी चुनावी दौर आता है, चुनावी रैली आती है, तो वो भी घर से बाहर निकलते हैं।
हम्म, हम्म,
आखिरकार क्यों? ऐसा क्यों?
हम्म। ये अ, देखिए हम लोग चुनाव की बात कर रहे हैं तो अ, हम लोग युवाओं के बीच में और अ, पार्टी कोई भी हो, परिवारवाद का आरोप जो है हर पार्टी एक दूसरे पार्टी पे लगा रही होती है। जो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है, जो परिवारवाद की अ, राजनीति होती है। अ, क्या नाम हुआ आपका?
अंजलि प्रिया।
अंजलि, डायनेस्टी पॉलिटिक्स, चाहे देखिए चाहे वो सिनेमा हो, हम लोग बॉलीवुड की बात करें या राजनीति की बात करें, नेपोटिज्म, डायनेस्टी पॉलिटिक्स और जो परिवारवाद है, इसके बारे में हर कोई बात करता है और हम लोग भी जो उस परिवार से नहीं आते उस इस मुद्दे को उठाते हैं। आप क्या सोचते हैं कि परिवारवाद की राजनीति होनी चाहिए? मान लीजिए मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगा कि किसी पिता का कोई दुकान है तो वो चाहता है कि उसका बेटा उस दुकान पे बैठे, तो वहां तक वो सही लगता है, लेकिन जैसे ही राजनीति में किसी की बेटी, बहू, पत्नी आती है तो इसको लेकर के तमाम आरोप लगाए जाते हैं। तो क्या पॉलिटिक्स में डायनेस्टिक पॉलिटिक्स या परिवारवाद की राजनीति होनी चाहिए, नहीं चा होनी चाहिए? मैं आपसे ये जानना चाहूँगा।
अ, मेरे हिसाब से ये सही है अ, जैसे कि ये मेरे घर में भी है कि अ, मेरे पापा भी एक जर्नलिस्ट हैं, तो वो चाहते हैं कि मैं भी एक जर्नलिस्ट ही बनूँ उनकी तरह।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो अ, मुझे नहीं लगता है कि ये कुछ गलत है क्योंकि जैसा वो काम किए हो सकता है कि अ, उनसे प्रेरित होकर भी और मतलब कि अ, उनसे बढ़ के वो ज़्यादा इस देश को अच्छे से सँभाले, इस राज्य को सँभाले।
हुँ।
तो मेरे हिसाब से ये अ, सही है और अम, अ, जो यूथ है वो ज़्यादा अच्छे से आज आज की जनरेशन को समा अ, समझ सकती है। जैसे कि हम जब अ, उस लेवल पर आएँगे तो हम ज़्यादा अच्छे से समझ पाएँगे कि अ, वो कौन क्या कैसे चाहते हैं।
हुँ।
तो हम लोग ज़्यादा अच्छे से अ, वो सबको ब समझ पाएँगे और हैंडल कर पाएँगे।
आप कहते हैं कि यूथ राजनीति को अच्छे तरीके से समझते हैं।
हाँ।
आपके नज़र में जो अभी वर्तमान में जो युवा नेता कोई भी किसी भी पार्टी का सबसे बढ़िया युवा नेता कौन है?
अब अ, वैसे तो म मुझे अ, नहीं लगता है कि अभी वैसा कोई है जो मतलब कि इसे बहुत अच्छे से समझ पाए क्योंकि अ
मतलब जैसे कई सारे ने नेता हैं, मैं आपको 2-3 उदाहरण देता हूँ। अ, हो सकता है वो इस राज्य के ना हों।
हुँ।
अगर हम लोग नेशनल पॉलिटिक्स की बात करें तो एक चिराग पासवान हैं, तेजस्वी अ, तेज अ, तेजस्वी सूर्या हैं, तेजस्वी यादव हैं।
चिराग पासवान है। हुँ।
इस तरीके के जो नेता हैं, कई सारे युवा नेता हैं। तो कौन-सा कौन-सा नेता है जो आपको प्रभावित करता है? अगर हम लोग युवा नेताओं की बात करें तो?
अ, हाँ, जैसे जैसे कि सब जान हाँ, चिराग पासवान चिराग पासवान हैं, वो बिहार से हैं और मैं भी बिर बिहार से ही बिलॉन्ग करती हूँ, मैं भी पटना की रहने वाली हूँ और यहाँ पे अभी कुछ अ, कुछ सालों से हूँ।
चिराग पासवान। अच्छा।
तो म मुझे मुझे यहाँ की मुझसे यहाँ मुझे यहाँ ज़्यादा अच्छा वो वहाँ का वो जो वहाँ पे डेवलपमेंट जो हो रहा है वो वो थोड़ी तेज़ी से होता है यहाँ से।
बे अच्छा।
और यहाँ पे मतलब कि अ, किसी भी चीज़ पे मतलब कि अ, बहुत ज़्यादा बात होने के बाद अ, शुरू होता है किसी भी कोई भी कार्य और वहाँ पर वैसा नहीं है, वहाँ पे सब कुछ अ, मतलब एक सिस्टमैटिक वे में चलता है, तो मुझे वो चीज़ ज़्यादा सही लगती।
हुँ। हाँ। आपने देखा कि मैंने 3-4 नाम सुझाए इन लोगों को अ, युवा नेताओं के और अ, ये जो ये ये जो पहली पंक्ति है उसमें सबने तो अ, मतलब धीरे से सबने एक ही साथ में चिराग पासवान का नाम लिया।
मेरा मेरा मेरा
नहीं, मैंने पहली पंक्ति महिलाओं की, <laughs> मैंने इनकी बात की। तो अ, इन्होंने भी बोला चिराग पासवान अ, इन्होंने भी चिराग पासवान देखिए अ, बिहार अभी हम लोग थोड़ा-सा शिफ्ट करते हैं। अ, एक तरफ तेजस्वी यादव हैं और मान लीजिए बिहार में और दूसरी तरफ क्या कहते हैं चिराग हैं। चिराग बेहतर क्यों हैं? क्योंकि जब मैंने वहाँ पूछा तो आपने चिराग का नाम लिया था। चिराग पासवान बेहतर क्यों हैं और क्यों मतलब सिर्फ क्या वो उनके लुक्स के वजह से या किसी और वजह से?
डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट उनके looks he has a definitely alluring charisma अ, उनका उन उनके आइडियाज़ भी मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
hmm, hmm. हुँ।
उन्होंने जैसा कहा था कि अ, कि सिर्फ़ झारखंड में ही, सिर्फ़ बिहार में ही आईएएस की प्रिपरेशन क्यों क्यों सिर्फ़ बाहरी लोग क्यों जाते हैं आईएएस की प्रिपरेशन के लिए और बड़े-बड़े अ, जो हमारे अ, एग्ज़ाम्स है जो हम क्लियर क्लियर करना चाहते हैं, उनके लिए हम बाहर ही क्यों जाते हैं?
हुँ, हुँ। एग्ज़ाम्स। मैं सिविल सर्विसेज़ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए।
मेन जो गवर्नमेंट के लिए वो बाहर क्यों जाना जाना चाहते हैं?
हुँ, हुँ।
हमारे बिहार में, हमारे झारखंड में क्यों नहीं है हमारे इंस्टीट्यूशंस अच्छे बड़े?
हुँ, हुँ। हुँ।
तो उन्होंने इनके इनके ऊपर भी अ, बहुत सारे चीज़ों को लेकर बात किया है। तो उनके आइडियाज़, उनके जो अ, हमारे यूथ को लेके जो उनके अ, बहुत सारे उम, सोच है, वो उसके लिए मैं बहुत प्रभावित हूँ।
जो सोच है उनको लेकर के। मैं वापस से अ, म म झारखंड की राजनीति पे लौटूँगा। अ, यहाँ पे आप कह रही हैं कि इंस्टीट्यूशन शिक्षा व्यवस्था की आप बता बात कर रहे हैं। रा- झारखंड की शिक्षा व्यवस्था आपके नज़र में कैसी है?
मुझे मैंने जिस I have a privilege to being in a situation where my ecosystem was really good, जो मेरे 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 जो एनवायरनमेंट में जो मिला मुझे शुरुआत से, मेरा इकोसिस्टम बहुत ही अच्छा था।
hmm. हुँ। घर के हाँ, एनवायर
तो मैं यही बोलना चाहूँगी कि स्पेशली पर्टिकुलरली लड़की लड़कियों के लिए ये होना चाहिए कि उन्हें अ, वो घर से क्योंकि एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम होम मुझे जहाँ तक लगता है, बाहर की बात मैं नहीं करना चाहूँगी।
हुँ। हुँ।
जो भी मुझे लगता है कि घर के लोगों को ज़्यादा अ अ, एक लड़की के फादर, एक मदर, एक एक जो फैमिली को ज़्यादा एजुकेट करना ज़रूरी है आज के डेट में, कि उन्हें अपने लड़कियों को कैसे आगे बढ़ाना चाहिए, इंडिपेंडेंट करना चाहिए। अ, तो मुझे लगता है कि वो कहीं न कहीं कमी अ, कमी रह जाती है किसी चीज़ में।
देखिए, हमने जब भी शिक्षा की बात की तो अ, इन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली जो हमारे समाज में अभी भी एक वर्ग है जो बेटियों की शिक्षा को लेकर के अ, थोड़ा वो नेगेटिव रहता है कि इनको पढ़ा-लिखा के क्या करेंगे। तो इन्होंने बहुत अच्छी बात की कि हमारी सारी चीज़ें घर से शुरुआत होती है और घर में सबसे पहले हमें अ, हमें अच्छा माहौल देना होता है। घर में माता-पिता को होना चाहिए कि हाँ, जिस तरीके से वो बेटों को पढ़ाते हैं उसी तरीके से वो बेटियों को भी पढ़ाएँ। आइए हम लोग और भी कुछ मुद्दे हैं और अ
और और एक सर अ, मैं बोलना चाहूँगी कि अ, हमारे जो सरकार हैं, हेमंत सोरेन की वाइफ ने, कल्पना सोरेन ने कहा था कि जब वो अ, जब उनके husband was behind the bars तो उन्होंने कहा था कि उसका उसका सवा उस, उस सवाल का जवाब कौन देगा जो वो बाहर अंदर थे।
हुँ।
तो हम सिख हम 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 जो चीज़ों को लेके परेशानियाँ झेल रहे हैं, तो उस चीज़ का सवाल का जवाब कौन देगा?
तो मतलब आपके कहने का मतलब कि हेमंत सोरेन जेल गए, वो अपनी करनी से गए। मतलब he was involved in corruption that's why he went to
बिल्कुल गए। ये for instance for instance मेरे घर के जस्ट ऑपोजिट की बात है, एक ज़मीन है जो आके हड़प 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 लगी हड़प हड़प लिया गया।
किसने?
किसने वो भी कौन सी सरकार है वो हमारी जब उनकी सरकार थी, he was the incumbent incumbent leader of that time.
hmm, hmm. Hmm.
जब वो सत्ता में थे तब की बात है, जो हमारे घर के ऑपोजिट ज़मीन थी, मैं 21 साल से उस ज़मीन में देख रही हूँ, कोई किसी कोई चीज़ की ये नहीं थी, रोक टोक नहीं थी।
हुँ।
वो अचानक से आके घेर लिया गया।
हुँ।
हम सबसे हम घर घर घरों घरों घर में जाके सिग्ने बाकायदा सबसे सिग्नेचर लिया गया।
ये जेएमएम के नेताओं ने।
बिल्कुल, बिल्कुल, पता नहीं ये कि, किसने किया, क्या किया और हमें कुछ पता ही नहीं और हम इसके खिलाफ कुछ बोल भी नहीं सकते हैं।
अच्छा, तो ये देख रहे हैं कि लैंड लैंड ग्रैबिंग भी एक इशू है कि अ, लोग जो हैं मतलब जो कह सकते हैं नेताओं के जो लोग होते हैं, जो दबंग लोग होते हैं, वो आकर के अ, कह लीजिए पब्लिक की ज़मीन कह सकते हैं, जो सरकारी ज़मीन होती है या किसी की व्यक्तिगत ज़मीन होती है, उसको हड़पते हैं दबंगई से। ये एक भी मुद्दा है इनके लिए। अ, हम लोग और हैं पीछे कुछ लोग बैठे हैं, इनसे बात करेंगे। अ, क्या नाम हुआ तुम्हारा?
सुजीत कुमार वर्मा।
सुजीत, क्या करते हो, मतलब अ, कौन से कोर्स में इन्वॉल्व हो?
Mass com UG semester one mass communication RU में हूँ अभी फ़िलहाल।
तो तुम कल को पत्रकारिता के छात्र बनोगे, अ, तुम्हारे हिसाब से इस चुनाव में अ, हर पार्टी का अपना अपना एक मुद्दा है, ठीक है? किसी के लिए बांग्लादेशी अ, मुद्दा है, किसी के लिए corruption है, किसी के लिए इलीगल माइनिंग है। तुम्हारे लिए क्या मुद्दा है इस चुनाव में और क्या मुद्दा होना चाहिए युवाओं के लिए? क्योंकि कई बार युवा भी होते हैं लेकिन वो अ, कह सकते हैं कि कभी मतलब की बात नहीं, जो समाज सरकार सरोकार की बात नहीं कर सकते। हम सब होते हैं जो कभी बेफिजूल की बात करते हैं, लेकिन तुम्हारे हिसाब से झारखंड का चुनावी मुद्दा क्या होना चाहिए था?
देखिए, चूँकि मैं युवा हूँ तो युवा को सबसे पहले रोज़गार चाहिए होता है और झारखंड में क्या है कि 2019 में 2019 में सरकार बनी और जेएमएम का मैनिफेस्टो में था क्या हम पाँच लाख रोज़गार देंगे। फिर क्या हुआ, रोज़गार तो मिली नहीं, प्रदर्शन करने पर, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने पर लाठियाँ ज़रूर मिली है। और 2016 से जेएसएससी सीजीएल का एग्जामिनेशन नहीं हुआ, एग्जामिनेशन हुआ, रद्द हो गया। और हमको लगता है झारखंड के 24 साल के इतिहास में पहली बार हुआ होगा जब इंटरनेट बंद करके परीक्षा लिया गया। ये कौन सा नियम है?
झारखंड में कि कौन से वर्ष की बात कर रहे हैं आप?
हाँ, झारखंड में, झारखंड में या इस 2024 में, हाँ 2024
24 में, मतलब इंटरनेट सेवाएँ बंद करके चुनाव को कराए, मतलब सॉरी परीक्षा कराई गई।
परीक्षा करवाई गई, जिसमें उसमें भी paper leak कर किया गया।
हाँ,
लेकिन जब छात्रों ने प्रदर्शन किया, छात्रों ने सबूत भी दिए, उसके बाद भी जांच नहीं किया गया उसका। और अभी तक जैसे सीजीएल का एग्जामिनेशन फिर दो हज़ार सोलह के बाद से नहीं हुआ है।
मतलब paper leak और समय पे परीक्षा नहीं होना युवाओं के लिए बड़ा मुद्दा होना चाहिए था इस चुनाव में।
बड़ा मुद्दा।
वो मुद्दा है, लेकिन क्या लगता है आपको उतनी प्रमुखता से युवाओं इसको सोच करके किसी भी पार्टी को वोट देंगे क्या? क्योंकि बहुत सारे मुद्दे होते हैं चुनाव में। यहाँ पे कोई फर्स्ट टाइम वोटर है क्या?
हम्म।
आप हैं फर्स्ट टाइम वोटर, लेकिन आपसे आप हैं, आप फर्स्ट टाइम वोटर हैं। अ, क्या? अच्छा, आप भी हैं, मैं आ रहा हूँ, अभी आ रहा हूँ आपके पास। फर्स्ट टाइम वोटर के तौर पे आप ले लीजिए इसको आप। फर्स्ट टाइम वोटर के तौर पे आप अ, किस पार्टी को चुनना चाहेंगे झार झारखंड की बेहतरी के लिए, शिक्षा की दृष्टि से, जॉब की दृष्टि से, paper leak के इस दृष्टि से, कौन सी पार्टी आपको लगता है कि ये सारी चीजों को डिलीवर कर पाएगी?
मैं bjp को चुनना चाहूँगी। मैं चाहती हूँ कि हो सकता है कि वो आगे मतलब बहुत अच्छा करे, पहले भी वो अच्छा किए हैं। तो हो सकता है वो झारखंड के लिए मतलब बहुत अच्छा करे। और मैं सबसे बड़ा चीज़ एक वुमन सेफ्टी के बारे में बोलना चाहती हूँ।
ऐसा होता है कि अभी सरकार पैसा दे रहे हैं मतलब बहुत सारी योजना निकाले निकाले हैं वो तो उसमें पैसा दे रहे तो मुझे नहीं लगता कि वो वो लोग सही यूज़ करेंगे। अगर वो पैसा देने की जगह अगर ऐसा किया जाए कि बेटी को पढ़ाया जाए, उनका फ़ी माफ़ कर दिया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और ऐसा होता है कि वुमेन सेफ्टी के बारे में जैसे बात किया जाता है कि अगर लड़की घर से बाहर निकल रही है तो उन्हें मना किया जाता है कि बाहर मत निकलो, ये हो रहा है, वो हो रहा है। जैसे कि अभी कोलकाता में एक केस हुआ जिसमें उनका रेप हुआ था। तो उसके बाद मेरे भी घर पे ऐसा था सीन था कि मेरे पेरेंट्स बोल रहे थे कि ध्यान से जाना, इतने रात मतलब इतने बजे तक तुम घर आ जाना। मतलब बहुत मतलब वो केयर कर रहे थे मेरा कि इतने बजे तक इतने तुम घर पहुँच जाना। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो हम लोग को वो वो लोग बोल रहे हैं कि तुम लोग घर पे रहो, बंद रहो, तो यही चीज़ अपने बेटे को सिखाना चाहिए कि तुम अ, कैसे वुमेन को मतलब अ, ये <laughs> वर्ड नहीं आ रहा।
नहीं ठीक है ना, मतलब उनको सबसे पहले अपने बेटे को वो संस्कार देना चाहिए कि आप लड़कियों की इज़्ज़त करना सीखें।
हाँ, बेटे को मतलब संस्कार देना चाहिए कि लड़कियों की इज़्ज़त करे। हाँ, एग्ज़ैक्टली इज़्ज़त करे और अ, लड़कियों को पढ़ाया जाए, जैसे मना कर दिया जाता है कि इतने से इतने एज में उनका शादी कर दिया जाएगा, उन्हें आगे तक पढ़ाया नहीं जाता।
सही बात है।
मतलब बहुत लोगों के तो टेंथ तक भी मतलब शादी करा दिया जाता है, तो ट्वेल्थ तक भी बहुत लोग का होता है। तो मैं चाहती हूँ कि लड़कियों को मतलब इतना जल, जल्दी शादी कराने का ऐसा कोई मतलब नहीं बनता, वो लोग को भी आगे पढ़ा पढ़ाने का मतलब ये मौका देना चाहिए।
हुँ।
बस।
अ, ए एक एक सवाल मैं इससे अ, पूछना चाहूँगा, आपने वुमेन सिक्योरिटी की बात कही अ, और एक तरफ आपने ये कहा कि पिताजी या माताजी के द्वारा कहा जाता है कि समय पे घर लौटें।
हम्म। हाँ।
उनके अपने कंसर्न होते हैं इसीलिए वो कहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अ, हमारे युवाओं में से ही एक वर्ग ऐसा होता है कि अ, विम- अ, हमारे परिवार के द्वारा आप उसको अ, ये नहीं लगेगा कि वो रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं, वो आपके सेफ सेफ्टी के लिए, सिक्योरिटी के लिए।
हम्म हम्म। हाँ, हमारे सेफ्टी के लिए बोल रहे हैं। हम्म।
लेकिन कई बार जो है वो अ, युवा जो है कहता है माय लाइफ माय चॉइस का एक जो आजकल चला है कि मेरी ज़िंदगी है, मैं इसको कैसे जीऊँ।
हाँ हाँ। मैं
ये जो नया जो एक कल्चर है, जो वो कल्चर की हम लोग जो बात करते हैं और हम लोग देख रहे हैं कि वोकिज़्म किस तरीके से फैल रहा है। उसमें मान लीजिए कुछ सही चीज़ें भी होती है और ज़्यादातर मुझे ऐसा लगता है कि उसमें गलत चीज़ें होती हैं।
हम्म।
तो ये जो वो कल्चर बढ़ रहा है कि माय लाइफ माय चॉइस, मेरे पेरेंट्स हैं वो मुझे कुछ नहीं कह सकते हैं, ये जो कल्चर एक इवॉल्व हो रहा है, जो अ, कह सकते हैं कि जो बाहर से वो शुरुआत हुई अब यहाँ भी आ रहा है, वो कल्चर को बढ़ते वो कल्चर को लेकर के आपकी क्या राय है?
हम्म हम्म।
और ये माय लाइफ माय चॉइस क्या ये कितना सही है कि मेरी जिंदगी है, इसके साथ मैं जो भी हूँ वो करूँ? आप भी बताइए, फिर मैं आपके पास आऊँगा।
मुझे नहीं लगता कि ये सही है। मतलब एक तरीका से देखा जाए तो सही कि हमारा लाइफ हम कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अब पेरेंट्स जो बोल रहे हैं हमें वो मानना चाहिए, उनकी जो बातें हमें सुनना चाहिए कि वो हमारी क्योंकि अच्छे के लिए बोल रहे हैं कि ये मत करो वो मत करो।
हम्म।
लेकिन ज़्यादा रोक टोक भी अच्छा नहीं होता। अगर ज़्यादा रोक टोक भी अगर किया जाए तो वो बच्चा मतलब हाथ से छूट जाता है। तो ये भी मतलब थोड़ा गलत है, पहले
मतलब अ अ, पापा को बैलेंस करके चलना चाहिए।
हाँ, बैलेंस करके चलना चाहिए।
हाँ, पापा को बैलेंस करके चलना चाहिए कि थोड़ी आज़ादी, थोड़ा रिस्ट्रिक्शन होना चाहिए।
हाँ, थोड़ा हाँ, हाँ, थोड़ा-थोड़ा होना चाहिए।
चलिए, आपने बात की अ अ, क्या कहते हैं कि अभी हाल में ही किसी लड़की का बलात्कार हुआ था, वुमेन सेफ्टी की हम लोग बात कर रहे थे।
हाँ। हुँ।
झारखंड की 2 अ, घटनाएँ जो कि अ, नेशनल news बनी, जिसमें एक अंकिता नाम थी और एक रूबिका नाम थी। एक लड़की को जला दिया जाता है उसके बॉयफ्रेंड के द द्वारा और दूसरी लड़कियों को अ, लड़की को उसके बॉयफ्रेंड के द्वारा टुकड़ों में काट दिया जाता है। क्या लगता है कि ये इस तरीके की जो घटनाएँ हैं, इसके पीछे की मानसिकता क्या है और कौन से लोग हैं जो आपको लगता है कि इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं? हाँ, अच्छा आप
ये जितनी बार जितने भी केसेस आ रहे हैं बलात्कार के अभी रिसेंटली क्योंकि ये कुछ अभी कुछ दिनों से ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं जिस तरह की हम देख रहे हैं। तो कौन लोग करते हैं ये तो हम नहीं कह सकते कि कौन कब कैसा काम कर दिया जाए, लेकिन अभी जो रेप केसेस हो रहे हैं रिसेंटली तो अगर आप उनके जो भी मुजरिम हैं, जो भी ये सब काम कर रहे हैं, अगर आप उनको ठोस कुछ कदम नहीं उठाते हैं सरकार उनके लिए तो फिर ये बढ़ते जा रहे हैं, जिस तरह की हम लोग
मतलब आपके कहने का मतलब ये जो अ, जुडिशियरी का जो लंबा प्रोसेस है, जो किसी को भी सज़ा देने का जो प्रोसेस है, उसको फास्ट ट्रैक होना चाहिए, ताकि अ, जो अ, बाकी लोग हैं इससे उनको डर हो कि अगर हम इस तरीके की कुछ घट करेंगे तो हमें बहुत ही जल्दी वो सज़ा मिलेगी।
जी। जी। जी, बिल्कुल और
ये
जी, बिल्कुल, क्योंकि अगर इसको इसको डिले कर देना यानी कि इसको इसको बहुत डिले कर दिया जाता है प्रोसेस को किन-किन कुछ-कुछ प्रोसेस ऐसे भी हैं, जिसमें जो मुजरिम है वो छूट भी जाते हैं, उन्हें कुछ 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 जो स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लेने के कारण। जिस तरह आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल का हालत, अभी वेस्ट बंगाल में जब से ये डॉक्टर के रेप केस की घटना हुई है जी, जी, जो भी डॉक्टर के रेप केस की जो हुई है घटना, अभी तक अभी तक वो जो स्ट्रीट पर और कई जो प्रोटेस्ट होते जा रहे हैं और इसमें इसमें एक डिसएडवांटेज क्या है कि अभी तक वो जो मुजरिम है, उन्हें ठीक एक्शन नहीं लिया गया है उस पे और जिसके कारण से वेस्ट बंगाल के हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक घटना प्रत्येक दिन वापस आ रही है।
हुँ। आरजी कर वाला मामला हुआ। प्रोटेस्ट हो रहे हैं। तो देख रहे हैं कि अ, खास करके अगर हम लोग अ अ, लड़कियों की बात करें तो वुमेन सिक्योरिटी उनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा है। हमारे साथ में कुछ और बच्चे हैं, हम लोग उनसे बात करेंगे। अ, क्या कहना चाह रहे थे आप? काफ़ी देर से आप कुछ कहना चाह रहे थे।
मैं इस मुद्दे से मैं इस मुद्दे से थोड़ा हट के बात करना चाहूँगा। जैसे आपने कहा था शिक्षा के क्षेत्र में क्या किया।
सिक हाँ।
तो रांची में जितने भी मध्य वर्गीय लोग आते हैं, उनके रांची में जितने भी मध्य वर्गीय लोग आते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन लोग आते हैं, वो अपने बच्चों को भेजते हैं सरकारी स्कूल में, सरकारी कॉलेज में। मगर रांची में एक हद तक सरकारी स्कूल, सरकारी कॉलेज की सुविधा बिल्डिंग की सुविधा सब ठीक है, मगर जो ग्रामीण इंफ्रास्ट्रक्चर सब ठीक है, मगर ग्रामीण क्षेत्रों का क्या?
मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है।
वहाँ कोई टीचर अवेलेबल नहीं है, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक नहीं है, सालों से वो खंडर बड़ा पड़ा हुआ है। बगल में ही आप देखिएगा तो वो हिंदी डिपार्टमेंट था Ranchi University का, अभी खंडर पड़ा हुआ है जस्ट आँख के सामने।
लेकिन हेमंत सोरेन सरकार तो बड़े-बड़े दावे करती है कि हमने तमाम चीज़ें बदल दी, मतलब एक तरीके से वो कहते हैं कि हमने सरकार यहाँ राज्य में जितनी भी चीज़ें गलत हो रही थी उनको सबको ठीक कर दिया। हेमंत सोरेन ऐसा कहते हैं।
उनका कहना से सर कुछ नहीं होता ना। आप आँख से देखोगे अगर डेवलपमेंट हो रहा है, सामने बिल्डिंग है आपके तो एग्ज़ाम्पल में, वो हिंदी डिपार्टमेंट का है, वो खंडहर बना हुआ है अभी।
हम्म।
और बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्रों में तो सड़कें भी नहीं बनी हुई है। ग्रामीण क्षेत्रों का ये कहना है कि उन लोगों का ये कहना है पहले मैं हमारे यहाँ सड़क सड़क बनेगी तब हम वोट करेंगे, तो इस बार हम किसी को वोट नहीं करने वाले।
हम्म। कौन से गाँव से आते हैं आप? मतलब ग्रामीण क्षेत्र में कौन से क्षेत्र से आप आते हैं?
हाँ। मैं चतरा जिला जिला में रहता हूँ, डुमरी कला मेरे गाँव का नाम है।
चतरा डुमरी से आप हैं, वहाँ से विधायक कौन है अभी वर्तमान में?
हाँ। विधायक का मेरे को नहीं पता।
कौन सी पार्टी का नेता है वहाँ से चुन के कौन सा आया है वहाँ पे? नहीं जानते।
ये मेरे को आइडिया नहीं है।
लेकिन आ, कोई नहीं, सरकार जिसकी भी है वहाँ सड़क की स्थिति अच्छी नहीं है और आप लोगों के लिए तमाम मुद्दों के साथ साथ जो ग्रामीण सड़क है वो एक बड़ा मुद्दा है कि उसको ठीक किया जाए।
हम्म। हम्म। वो एक बड़ा मुद्दा है। प्लस पॉइंट ये है कि corruption अभी बढ़ा हुआ है। आ, फिर अभी जितने भी लॉ एंड ऑर्डर है वो खुला छूट मिला हुआ है सब।
मतलब लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था यहाँ ठीक नहीं।
ठीक नहीं है सबको।
एक आध उदाहरण आपके नज़र में क्या?
एक आध उदाहरण फॉर एन एग्जांपल अभी जैसे कि इन्होंने कहा कि रिटन एग्ज़ाम नहीं हुआ था कभी 2016 के बाद से, सबको प्रमोट किया गया एसपी पोस्ट में पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपया लेकर के। और जहाँ जहाँ प्रमोशन
ये पंद्रह करोड़ रुपए आप सोन, सोनम थोड़ा नजदीक आएँगे। ये पंद्रह करोड़ रुपए किसने किसको दिए? मतलब किसका प्रमोशन हुआ और पंद्रह करोड़ रुपए किसको मिला?
अपने हेड को मिला, जैसे कि एसपी के नीचे जो पोस्ट रहता है उन्होंने अपना ये पोस्ट को दिया, हेड को दिया पंद्रह करोड़ रुपए कि मेरे को एसपी में पोस्ट में जाना है, फलाना जगह ट्रांसफ़र मेरा आप कर दीजिए।
ये बात आपको किसने बताई?
ये रिसेंटली हमारे यहाँ हमें पता, ये पता चला है, पुलिस वाले ने बताया हमें, क्योंकि हमारे रिसेंटली हमारे गांव में एक लैंड कैप्चर का केस हुआ था, खुद का ही लैंड में, ठीक ना।
ठीक है।
तो उसमें हम लोग गए थाना में गए, थाना के पास ये और ये रहता है पावर रहता है कि वो वन फोर्टी फोर लगा दे, वन फोर्टी फोर लगा सकता है, मगर थाना ने नहीं लगाया। तो वो फिर हमने कोर्ट कोर्ट ऑर्डर लाया, कोर्ट ऑर्डर लाने के बाद थानेदार को हमने सबमिट किया, उसमें आठ दिन के बाद उसमें कार्रवाई की गई, उस वहाँ पे तब वन फोर्टी फोर लगाया गया।
हम्म।
तो उसी से हमारे जो नोन में है वही लोग बोले कि कोई अभी ये एक है पुलिस ऑफिसर हमारे नोन में है, रिलेटिव ही है, क्लोज है, उन्होंने उन्होंने ही कहा कि पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपया ले करके सब अभी अपर पोस्ट में अपग्रेड हुए हैं, किन्हीं का एग्ज़ाम नहीं लिया गया तो अपग्रेड किए गए हैं और मनपसंद जगह उनका ट्रांसफ़र हुआ है।
अच्छा।
फॉर एन एग्जांपल चतरा जिला में हंटरगंज बॉर्डर एरिया आता है, बॉर्डर एरिया में आप जानते हो कि पूरा corruption चलता होगा, वहाँ बालू की तस्करी होती है, जो है ईंटा की तस्करी होती है, सब कुछ की तस्करी होती है, तो वहाँ
अच्छा। हाँ।
बिहार है तो शराब की भी तस्करी।
शराब की भी तस्करी होगी, तो वहाँ पे आपका अच्छा अपॉर्चुनिटी है।
शराब की भी तस्करी होती है। मतलब ये पुलिस वाले जो ऊपरी पोस्ट पे बैठे हैं वहाँ इसलिए अपनी पोस्टिंग कराते हैं ताकि जो वहाँ पे बॉर्डर में जो चीजें हो मोटी कमाई कर सके।
हम्म। मोटी कमाई हो पाए, मोटी कमाई कर सके।
तो देखिए कि मतलब एक नई चीज वैसे हम सभी जानते हैं, लेकिन ये युवा हैं और इनके लिए भी वो कंसर्न है कि कैसे corruption जो है, मतलब पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपए लेके एक पैसा दे करके वो एक पोस्टिंग लेते हैं। तो आप सोचिए कि जो व्यक्ति पंद्रह करोड़ रुपए दे करके किसी भी जगह पे अपना ट्रांसफर करवाएगा वो कितना पैसा वहां से उगाही करेगा।
Yes sir.
हमारे साथ में एक और बच्चा है, क्या क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम अनिल कुमार महतो है।
अनिल, अनिल कुमार महतो।
जी।
आप अनिल, तुम्हारे हिसाब से ये जो चु, चुनाव है अभी, किस पार्टी को यहाँ जीतना चाहिए और तुम्हारे लिए इस चुनाव का क्या तुम पहले वोट कर चुके हो? ये कब लोकसभा में?
लोकसभा में करता पर विधानसभा में।
विधानसभा में पहली बार कर रहे हो?
हाँ, विधानसभा में पहली बार कर रहे हैं।
विधानसभा में कह सकते हैं विधानसभा चुनाव का ये अनिल फ़र्स्ट टाइम वोटर भी है। अनिल, तुम्हारे लिए क्या मुद्दे हैं इस चुनाव में और तुम कौन सी पार्टी या कौन से नेता को चुनना चाहोगे?
देखिए, पार्टी कोई भी हो पर लोग काम नहीं करती है। अगर ग्रामीण इलाका में आप चले जाइएगा सर तो देखिएगा रोड नाली ये सब बहुत ख़राब है। आप नदी के ओर जाइएगा पुल नहीं टूटा, पुल टूटा हुआ है। लोग गर्भवती महिला लोग आने के लिए पीड़ित हो जाते हैं। और अगर खासकर हमारे अगर क्षेत्र में जाइएगा बुढ़मू प्रखंड में, तो ग्रामीण क्षेत्र में बहुत सारा ऐसा रोड खराब है कि वहाँ आने जाने के लिए सुविधा बहुत ख़राब है और शिक्षा के लिए तो बिल्कुल ही नहीं है। क्योंकि अगर बुढ़मू जाइएगा आप लोगों को पता होगा चालीस किलोमीटर आसपास पड़ता है, वहाँ पे डिग्री कॉलेज बिल्कुल नहीं है। डिग्री कॉलेज नहीं होने के कारण आज शिक्षित वहाँ पे है, हर टेंथ ट्वेल्थ के बच्चे कम से कम हमको लगता है दो से तीन हज़ार निकलते हैं बुढ़मू प्रखंड से। और वहाँ ना पढ़ने के कारण आज लोग गांजा सिगरेट पी के बहुत लोग आतंक में घुस जा रहे हैं। उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें रोक लगाए सरकार, किसी के भी सरकार आए। और एक मेरा मुद्दा है जो कि संजय सेठ ने बोला था कि बगदा जो घाटी है जो कि मिनी कश्मीर बनाएंगे, आज तक ले भी नहीं बना। ये बोल कि क्यों नहीं बनाते हैं, आखिर रीजन क्या रहता है?
मतलब आपका कहना है कि संजय वहाँ पे जो आ, आ, आप जिस एरिया की बात कर, कौन से एरिया की बात कर रहे हैं आप?
बगदा घाटी जो कि काकी विधानसभा क्षेत्र के ही आता है।
बगदा घाटी, वहाँ क्या उसमें मतलब मिनी कश्मीर उन्होंने कहा, उन्होंने बयान दिया कि मिसी मिनी कश्मीर, लेकिन वो मिनी कश्मीर जो वो कह रहे हैं, किस वजह से वो कहे कि क्या वहाँ पे आ,
बहुत मतलब बहुत अच्छा खूबसूरत नज़ारा है वहाँ पे, मतलब पूरा देख के आपको भी वहाँ पे हाँ टूरिज्म हाँ।
हम्म, मतलब टूरिज्म जो है वहाँ का डेवलप किया जाए कि जो लोग कश्मीर जाते हैं तो आसपास के राज्यों के लोग उस एरिया को भी देखने आए, अगर उसको डेवलप किया गया तो उसमें पोटेंशियल है कि बहुत खूबसूरत।
हाँ बहुत खूबसूरत है।
हम जानते हैं कि झारखंड में भी कई वाटर फॉल हैं, पहाड़ हैं, मतलब कह सकते हैं कि ठीक ठाक नेचर है यहाँ पे, मतलब प्राकृतिक रूप से झारखंड एक बहुत ही सुंदर प्रदेश है। और ये ये तीसरे तीसरा बच्चा है जो मुझे ये कह रहा है कि टूरिज्म को यहाँ को बढ़ाना, जिसकी जिसकी बात बार बार पीएम भी कहते रहते हैं, कि प्रधानमंत्री भी कहते रहते हैं कि हर स्टेट को अपना टूरिज्म पे काम करना चाहिए, उस उस राज्य के टूरिज्म को बढ़ाना चाहिए ताकि वहाँ लोग आए, वहाँ पैसा बढ़े, यही कहना चाह रहे हैं।
जी।
तो मतलब उस एरिया को डेवलप करना चाहिए, ये आपका कहना है।
जी जी। और एक मुद्दा है कि अगर झारखंड भारत का सबसे अमीर राज्य बोला जाता है, फोर्टी परसेंट खनिज संपदा देती है, तो क्या घर घर रोजगार नहीं मिलना चाहिए क्या? मैं सरकार से मांग करता हूँ, क्योंकि फोर्टी परसेंट खनिज संपदा होने के कारण आज गाँव में रोज़गार के लिए सुविधा नहीं है। जैसे और कंपनियाँ खोलती है सरकार तो ठप क्यों हो जाती है, पूरा कंप्लीट क्यों नहीं होती है? जैसे अभी बुढ़मू प्रखंड में आप चकमे में चले जाइएगा वहाँ पे, तो वहाँ पे लुगुना फैक्ट्री करके एक 2014 में रघुवर सरकार का टाइम खुला था, आज भी पेंडिंग पड़ा हुआ है, आज चालू नहीं हुआ है। वैसे उससे पैसा कितने का, मतलब जनता का बर्बाद करेंगे? किसी के सरकार हो, इस सब मुद्दा रहता ही है, इस सब मुद्दा को हटा कैसे हटेगा?
यहाँ पे हमारे बीच में कोई आदिवासी छात्र है क्या? नहीं है। आ, है? नहीं है कोई भी। तो आप देखिए कि एक और जो चीज़ है कि ग्रामीण एरियाओं में जो विकास नहीं होना, क्योंकि इन्होंने कहा कि वहाँ पे डिग्री कॉलेज नहीं है, हर साल जो है 2000-3000 बच्चे निकल, लेकिन वो सभी रांची नहीं आ सकते हैं पढ़ने के लिए, आप यही कहना चाह रहे हैं ना? तो इनका कहना है कि अपने अपने एरिया में एक डिग्री कॉलेज होना चाहिए चाहिए कि जो भी बच्चे हैं वहाँ के लोकल बच्चे हैं वो अपनी पढ़ाई पूरी कर सकें। आ, हमारे साथ कुछ और भी बच्चे हैं। आ, क्या नाम हुआ आपका?
आदित्य सिंह।
आदित्य, क्या लगता है तुम्हारे लिए क्या होना चाहिए, चुनावी मुद्दा क्या है? सबने अपनी अपनी बात कही, किसी के लिए जॉब, किसी के लिए Paper leak, किसी के लिए corruption, किसी के लिए कुछ। तुम्हारे लिए क्या है मुद्दा,
मेरे लिए सर
या तुम्हारे लिए कोई मुद्दा ही नहीं है? है?
सर
तुम वोट करते हो?
हाँ वोट दिए हैं bjp.
किसको करते हो?
हाँ।
bjp को करते हो। क्यों करते हो यही बता दो।
सर bjp को इसलिए करते क्योंकि वो लोग बहुत
हमारे बिहार में बोलते हैं खखस के बोलो, मतलब जोर से बोलो, तो तुम थोड़ा तेज बोलो।
सर bjp को इसलिए करते हैं क्योंकि bjp बहुत मतलब अच्छा काम कर रही है और काफ़ी मतलब काफ़ी कुछ डेवलपमेंट डेवलपमेंट कर रही है।
हाँ, डेवलपमेंट कर रही, ठीक है।
मतलब कि bjp का आने से मतलब देश बहुत तरक्की कर रहा आगे बढ़ा है।
अच्छा, तो तुम्हारी तरक्की हुई कुछ भी भाजपा के आने से?
मेरी तरक्की सर हाँ मेरी तरक्की भी हुई।
चलो मजाक कर रहे थे। हमारे साथ कुछ और भी बच्चे हैं, उनसे बात करेंगे, जानेंगे कि इनके मुद्दे क्या हैं। क्या नाम हुआ आपका?
ऋषि ऋषिकेश।
तुम लोग तो पहले, तुम लोग नाश्ता नहीं किए हो क्या आज? हम नहीं किए हैं, हमारी आवाज इतनी तेज निकल रही है।
ये ये
तुम लोग हमसे ज्यादा युवा हो, लगता तो है ही कम से कम, तो जोर से बोलो थोड़ा।
हाँ। ऋषिकेश कुमार नाम है।
हाँ, क्या करते हैं ऋषिकेश?
अभी तो अंडर ग्रेजुएट ग्रेजुएट।
अंडर ग्रेजुएशन। क्या है तुम्हारे लिए ये चुनाव में कौन सी पार्टी जीत रही है? मैं कहना चाहूँगा क्योंकि सबने अपने अपने मुद्दे गिनाए, कौन सी पार्टी यहाँ पे जीत, तुमको लग रहा है कि ये इस पार्ट ये पार्टी जीतेगी, और अगर जीतेगी तो क्यों जीतेगी? वो कोई भी पार्टी हो सकती है।
ये अगर bjp अगर यहाँ आए तो मेरे हिसाब से लगता है कि वो जीतना चाहिए क्योंकि उसने अच्छा काम किया है अभी तक जितना भी।
हेमंत ने ऐसा क्या, तुम लोगों को क्या दुश्मनी है हेमंत सोरेन से, कि हेमंत ने ऐसा क्या गलत किया है जो तुम लोग नहीं चाहते हो कि वो रिपीट करे?
वो दरअसल थोड़ा इशू है।
चलो कोई बात नहीं है। तुम्हारा नाम क्या हुआ?
मेरा नाम सोनू कुमार हुआ।
सोनू, अभी हर कोई मतलब कह सकते हो यहाँ पे हेमंत सोरेन के भी को अप्रिसिएट कर रहे थे, उनकी कई सारी चीज़ें इन्होंने बताई और कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि भाजपा को आना चाहिए।
जी।
तुम्हारे लिए कौन सी पार्टी है जो झारखंड को को बेहतर दिशा में ले जा सकती है, यहाँ के आदिवासियों के लिए बेहतर कर सकते हैं?
जी। जी। जी बिल्कुल झारखंड में भाजपा का सरकार आना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि उनके आने से मतलब युवा को रोज़गार मिलेंगे और बहुत कुछ सही हो सकते है झारखंड में।
जैसे क्या गलत है जो सही हो सकता है? मतलब कुछ तो होगा दिमाग में कि ये गलत है, भाजपा आएगी तो इसको सही करेगी।
जैसे corruption.
corruption, corruption बड़ा मुद्दा है यहाँ पे, ठीक।
जी।
एक आध उदाहरण दो। हेमंत सोरेन सरकार के बहुत ही नज़दीकी लोग जो हैं जेल में हैं, हेमंत सोरेन सरकार भी जेल में गई। आपको क्या लगता है कि हेमंत सरकार ने सच में corruption किया था या आरोप लगते हैं कि भाजपा ने उनके साथ दुश्मनी निकाली और उनको जेल भेजा? क्या तुमको क्या लगता है कि क्या हेमंत सोरेन जो है सच में corruption में इन्वॉल्व थे क्या?
जी।
आपने देखा कि युवाओं के बीच में जो है corruption एक बड़ा मुद्दा है और corruption के ऊपर हर कोई बात कर रहा है और सबको ये विश्वास है कि हेमंत सोरेन की सरकार जो है वो भारी corruption में इन्वॉल्व थी, इसीलिए हेमंत भी जेल गए और उसके नज़दीकी भी जेल गए। हमारे साथ कुछ और बच्चे हैं या कह सकते हैं कुछ और बच्चे हैं उधर से जो कुछ कहना चाहते हैं और कुछ और मुद्दों पे बात करना चाहते हैं। हम थोड़ी देर और बच्चों से बात करेंगे और समझेंगे कि क्या कुछ मुद्दे और होने चाहिए थे इस इलेक्शन में। तुम कहना चाह रहे थे कुछ? तुम दोनों दोनों ये एक साथ पकड़ो और दोनों बोल सको, ऐसा करो।
सर मेरा है कहना है कि संथाल परगना में पहाड़िया जनजाति निवास करती है, जो आज के इस डिजिटल दुनिया से बहुत दूर है।
हम्म
वो उनके उनमें तरह तरह की बीमारियाँ फैलने की आशंका रहती है और फैली भी है। और एक साथ दर्जनों लोगों की, दर्जनों बच्चे का भी मृत्यु हुआ है।
मृत्यु हो जाती।
तो इसके लिए हमको लगता है कि सरकार को एक नई पहल करनी चाहिए और नई पहल करनी चाहिए, उसके लिए एक तरह तरह का योजना लाना चाहिए, क्योंकि आज की मॉडर्न दुनिया में वो आना नहीं चाहती है। और और संथाल परगना में घुसपैठिया का मामला है और जब घुसपैठ वहाँ लोग करते हैं, हम ये नहीं कह रहे कि केंद्र सरकार को भी पहल करनी चाहिए, क्योंकि बीएसएफ उनके पास है, बॉर्डर पर कैसे घुस रहे हैं, बॉर्डर पर कैसे घुसपैठिए घुस रहे हैं, घुसपैठिए झारखंड में घुसते हैं, फिर यहाँ के आदिवासी लड़कियों से शादी करते हैं और जिस तरह से बहुत सारे जमाई टोला कहा गया है, यानी कि शादी करते हैं और जमाई टोला बसाते हैं वो लोग, उस पर केंद्र को और राज्य को दोनों को मिल करके इस इसे निपटना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल। सोचते हैं। हम्म हम्म। तो मतलब जमाई टोला भी तुम लोगों के लिए मुद्दा। देखिए यहाँ इसने बहुत एक अच्छी बात कही कि जो जो पिछड़ा एरिया है जहाँ पे आदिवासी समाज के लोग रहते हैं, अशिक्षित हैं बहुत ज़्यादा और इसके वजह से कई सारी बीमारियां भी उनको होती है। मैं तुमसे ये पूछूंगा, इसका जवाब मैं तुमसे सुनना चाहूँगा कि आदिवा इस राज्य में ये क्योंकि आदिवासी पॉपुलेशन ज़्यादा है और यहाँ पे जितने भी मुख्यमंत्री हुए, चाहे कोई भी हुए, बाबूलाल मरांडी हुए, अर्जुन मुंडा हुए, हेमंत सोरेन की सरकार है, शिबू सोरेन बने, तो ज़्यादातर मुख्यमंत्री जो है इस राज्य में आदिवासी समाज से आए। फिर भी आदिवासियों का भला क्यों नहीं होना हो पा रहा है? ये तो ये सिर्फ उनके लिए आदिवासी सिर्फ वोट बैंक ही क्यों है, उनका उत्थान क्यों नहीं हो पा रहा है?
सर पहली बात कि आदिवासी जो भी मुख्यमंत्री बने हैं, शिबू सोरेन ने तो तीन करोड़ में झारखंड को बेचने का तैयारी भी कर लिया था। दूसरी बात आदिवासी समाज इतना पीछे क्यों रह चुका है क्योंकि सब वोट बैंक की तरह उन्हें देखते हैं। कोई भी एक समाज की तरह नहीं देखता है कि वो कहाँ रहते हैं, कैसा स्थिति में है, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, उनसे क्या अन्याय हो रहा है, क्या अत्याचार हो रहा है। कोई उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है अभी खासकर अभी वाला सरकार खाली वहाँ पे ये इतना वोट आएगा, यहाँ इतना वोट आएगा, बस वोट काउंट के पीछे पड़े हुए हैं। जो भी उनका निजी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, रोड सड़कें बनी है या नहीं बनी है, किसी तरीके की बीमारी है, किससे वो जो भी वो बीमारी से गृहस्थ हैं, जो भी दिक्कत हो रहा है, नौकरी किसी भी तरह का, यहाँ पे जो आरक्षण दिया हुआ है उसके बाद भी तो नौकरी नहीं मिल रहा है किन्हीं को, बहुत लोगों को।
निजी क्षेत्र में पचहत्तर परसेंट निजी क्षेत्र में कंपनियों में झारखंड में है कि सेवेंटी फाइव परसेंट आरक्षण मिले लोगों को निजी कंपनी में, लेकिन इसका पालन नहीं किया जा रहा है। बहुत सारी हज़ारों कंपनियाँ हैं झारखंड में ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं और लेकिन उसमें नौकरियाँ नहीं दी जा जा रही है। बहुत तरीके के बहाना बनाए जाते हैं, जैसे कहते हैं कि स्किल लेबर नहीं है झारखंड में, पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, तो हम रोज़गार नहीं दे पाते हैं। लेकिन हमको लगता है कि आने वाली अगर सरकार जो भी आएगी उसे मांग रहेगी कि सेवेंटी फाइव परसेंट पूर्णतः कानूनी रूप से अच्छे से लागू किया जाए, ताकि यहाँ के युवाओं को अच्छे से रोज़गार मिले। सर।
जैसा इन्होंने कहा कि यहाँ पे पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, तो आप उस स्टडी के क्षेत्र में या, या, बच्चे लोग को क्यों नहीं आगे बढ़ा रहे हो कि ये खाली किताबी ज्ञान क्यों दे रहे हो? किताबी ज्ञान से बड़ी भी दुनिया है, बाहर कैसे लाइफ जीना है, क्या करना है। फिर सोशल मीडिया जितने भी नए नए अपॉर्चुनिटीज़ आ रहे हैं, स्किल डेवलप करने का कुछ आपके पास उतना ये नहीं है, कुछ या ना सब्जेक्ट ना कुछ आप बता रहे हो बच्चों को। दूसरी बात मैं हेमंत सोरेन के बारे में कहना चाहूँगा, जब भी वो इलेक्शन के बाद आए थे तो उन्होंने सबसे पहले बात कहा था कि जो भी यहाँ की पिछली सरकार थी, सरकारी खजाना खाली करके गई, सरकारी खजाना को खाली करके उन्होंने गया। तो पिछली सरकार में तो हमने नहीं सुना था कि हेमंत सोरेन के द्वारा वो उनके मंत्री जेल में जा रहे हैं, ईडी का रेड पड़ रहा है, कुछ भी हो रहा है। तो अभी क्यों हो रहा है कि हेमंत सोरेन के जेल जा रहे हैं, उनके पास इतना धन का संपत्ति मिल रहा है, उनके कलीग्स के पास 25-25 करोड़ 30-30 करोड़ रुपया मिल रहा है कैश में, इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, मैं ये पूछना चाहूँगा। दूसरी बात कि हेमंत सोरेन के पास प्रॉपर्टीज़ पुख्ता तौर पर तो मैं नहीं कह पाऊँगा, मगर जहाँ जहाँ हमने गया, मैक्लुस्कीगंज में हम एक बार गए थे तो वहाँ लोग कह रहे थे जो वहाँ पे केयर टेकर है वहाँ के 200 एकड़ लैंड हेमंत सोरेन के नाम पे वहाँ, वो कैसे आया उनके पास?
नहीं नहीं, साबित नहीं हो पाया है।
हम्म,
क्योंकि
साबित साबित नहीं हो,
लेकिन आरोप हैं।
आरोप लगाया गया है ईडी के द्वारा छापे भी मारे गए लेकिन
आरोप है।
क्लोज करेंगे।
उसको उसको साबित नहीं किया गया है। और यही कारण कि पाँच महीने में हेमंत सोरेन को जेल से रिहा भी कर दिया गया।
तो आप देखिए कि तमाम छात्रों से बात करने के बाद इनके पास हर किसी के अपने अपने मुद्दे हैं। किसी के लिए जॉब है मुद्दा, किसी के लिए इलीगल माइनिंग है मुद्दा, किसी के लिए corruption है मुद्दा, किसी के लिए Paper leak है मुद्दा, किसी के लिए लव जिहाद है मुद्दा, किसी के लिए विमेन सिक्योरिटी है मुद्दा। लेकिन इसमें जो अंत में एक बात जो निकल के आई कि जो ये आदिवासियों का राज्य है कह सकते हैं, वही वही पर्पस था इस राज्य को अलग करने का, लेकिन वही समाज जो है आज सबसे निचले तबके पे खड़ा है और उनमें तमाम तरीके की बीमारियाँ हैं, अशिक्षा उनके में बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे झारखंड में आदिवासी मुख्यमंत्री होने के बावजूद भी आदिवासी समाज जो है बहुत ही पिछड़ा समाज रह गया है। तो इन लोगों का कहना है कि जो भी सरकार आए उनके आदिवासियों के उत्थान के लिए काम करे, साथ साथ जो युवाओं से संबंधित मुद्दे हैं उसको लेकर के बात करें। एक बार तुम लोग सभी खुद के लिए ताली बजाओ कि तुमने सच में रियल एड्रेस पे इश्यूज पे बात की है और तुम लोगों का सबका बहुत बहुत धन्यवाद।